तो स्टूडेंट्स अब हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है कॉन्फ्लिक्ट कॉन्फ्लिक्ट बिहेवियर। अभी तक आपने पढ़ा होगा कि कॉन्फ्लिक्ट इंसानों में होता है, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन होती है, बट कॉन्फ्लिक्ट बिहेवियर एनिमल्स में भी होता है। तो बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट है क्या? कॉन्फ्लिक्ट आपके पास जब दो डिफरेंट मोटिवेशनल सिस्टम्स होते हैं, वो एक ही वक्त में मोटिवेट हो जाते हैं एक ही बंदे में, एक ही इंडिविजुअल में, ठीक है? तो उसकी वजह से जो एक्शन रिजल्ट में आता है उसको कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं, ठीक है? दो डिफरेंट टाइप के मोटिवेशनल सिस्टम जब एक्टिवेट हो जाते हैं एक ही वक्त में, एक ही इंडिविजुअल में, और उसकी वजह से जो एक्शन आता है उस एक्शन को कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। कॉन्फ्लिक्ट बिहेवियर को कॉमनली क्लैश भी कहा जाता है, या हम कह सकते हैं किसी भी एक बात पे डिसएग्रीमेंट या अगर आर्ग्यूमेंट होती है किसी भी चीज़ पे तो उसे कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। इसके अलावा अगर हम दूसरे वर्ड्स में कहें तो हम ये भी कह सकते हैं कि कुछ इंडिविजुअल्स के जो सोच होती है वो एक दूसरे से डिफरेंट होती है, उस सोच की वजह से ही उनके आपस में क्लैशेस होते हैं, उसको कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। तो ये तो हमारे पास होगी डेफिनेशन के कॉन्फ्लिक्ट है क्या चीज़। अब आपके पास एक कॉन्फ्लिक्ट के दौरान एनिमल्स में एक फिनोमिना देखा गया था, टिनबर्जन ने 1951 में उसको ऑब्जर्व किया था, ठीक है? एनिमल्स में उसको ऑब्जर्व किया था, स्पेशल टाइप का बिहेवियर था, तो उसको कहते हैं डिस्प्लेसमेंट एक्टिविटीज़। अब डिस्प्लेसमेंट एक्टिविटीज़ है क्या चीज़? ये आपके पास स्पेशल टाइप का बिहेवियर होता है जिसको एनिमल्स में देखा जाता है कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन के दौरान। कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशन के दौरान एनिमल्स कुछ ख़ास किस्म का बिहेवियर शो करते हैं, उसको कहते हैं डिस्प्लेसमेंट एक्टिविटीज़, जिसको टिनबर्जन ने 1951 में डिस्क्राइब किया था। वैसे तो डिस्प्लेसमेंट बिहेवियर जो शो होता है ड्यूरिंग कॉन्फ्लिक्ट, उसके कुछ बेनिफिट्स भी होते हैं, लेकिन अगर उसको कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के व्यू से देखा जाए तो फिर वो बिल्कुल इररिलेवेंट है जो एक्टिविटीज़ आपके पास एनिमल्स परफॉर्म करते हैं। अब आपके पास कुछ एग्जांपल्स हैं डिस्प्लेसमेंट बिहेवियर की। जो आपके पास दो रूस्टर्स होते हैं, दो कुक्स होते हैं, मुर्गे, तो वो जब आपस में फाइट करते हैं तो वो थोड़ी देर के लिए फाइट के बिल्कुल बीच में दोनों साइड पे चले जाते हैं, और क्या करते हैं जब दोनों साइड पे चले जाते हैं फाइट के दौरान, तो उस टाइम में वो क्या करते हैं, वो जो ग्राउंड होता है उसकी खुदाई करना स्टार्ट करते, ग्राउंड की पिकिंग शुरू कर देते हैं। कभी कभार वो उस मिट्टी के साथ साथ स्टोन्स को और छोटे छोटे ग्रास के पीसेस को और ऐसी चीज़ों को भी उठा लेते हैं जिसका उनको कोई फ़ायदा नहीं होता, उसको फिर वो बाद में गिरा देते। इसके अलावा फाइटिंग गर्ल्स गर्ल्स आपके पास वो है बर्ड्स हैं। फाइटिंग गर्ल्स जो है ना तो वो जब फाइट के बिल्कुल बीच में पहुँचते तो उस टाइम में वो ग्रास की पुलिंग स्टार्ट कर देते। अब ग्रास की पुलिंग करना है, जैसे अब एक थर्स्टी डव है तो उसको एक बिहेवियर प्रिवेंट करता है वाटर को पीने से, वो वाटर को नहीं पीती जब उसको प्यास लगती है कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशन में, वो वाटर की बजाय वो क्या करती है, अपनी प्रीनिंग शुरू कर दी। प्रीनिंग क्या होता है, बीक की हेल्प से जो बर्ड्स अपनी बॉडी की क्लीनिंग करते हैं, ऑयलिंग करते हैं, उस प्रोसेस को प्रीनिंग कहते हैं। तो ये जितनी भी एग्जांपल्स हमने देखी तो कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन में ये काफ़ी इररिलेवेंट रिस्पॉन्सेज थे जो एनिमल ने शो किए। यही हमारे पास डिस्प्लेसमेंट बिहेवियर है। इसमें क्या हुआ कि दो डिफरेंट मोटिवेशन, अपोजिंग मोटिवेशंस आ गए थे एनिमल के, वो ये भी कर सकते थे, वो ये भी, मतलब दो डिफरेंट ऑप्शंस आ गए एनिमल्स के पास, लेकिन उन्होंने इन दोनों में से किसी को नहीं चूज़ किया। इंस्टेड वो किसी और ऑप्शन की तरफ गए, उन्होंने एक बिल्कुल चेंज टाइप का बिहेवियर शो किया और वही बिहेवियर जो था कि कॉन्फ्लिक्ट के बिल्कुल बीच में जो आ गया वो इररिलेवेंट बिहेवियर था। अब आपके पास <clears throat> अब आपके पास कुछ बर्ड्स होते हैं, उनके पास दो चांस, जब प्रीडेटर आ जाते हैं तो बर्ड्स के पास दो तरह के ऑप्शंस होते हैं, वो या तो वहाँ से भाग के खुद को प्रीडेटर से बचाएँ और या फिर वो वहीं पर रह के अपने एग्स की इंक्यूबेशन करे बर्ड्स। लेकिन वो क्या करते हैं, वो ना ही एग्स की इंक्यूबेशन करते ना ही जो है तो प्रीडेटर से भागते, इंस्टेड वो अपनी प्रीनिंग करना शुरू कर लेते हैं। और प्रीनिंग उस टाइम पे क्या है, वो एक इररिलेवेंट बिहेवियर है कॉन्फ्लिक्ट के दौरान। तो कॉन्फ्लिक्ट या फिर फ्रस्ट्रेशन का जो बिहेवियर होता है उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड या अनयूजुअल टाइप का बिहेवियर एनिमल्स परफॉर्म करते हैं और उस बिहेवियर का इन पे कुछ अच्छा असर भी होता है, इनकी वेलफेयर में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब अगर कुछ एनिमल्स हैं उनको आप कुछ पीरियड के लिए किसी जगह पे रिस्ट्रिक्ट कर लेते हो तो क्या होता है कि वो एनिमल्स आपके पास एक डिफरेंट टाइप का बिहेवियर शो करते हैं। जैसे पोलर बेयर्स को अगर जू वगैरह में कैद कर लिया जाए तो वो क्या करते हैं, वो ग्राउंड में इधर उधर मूवमेंट करते रहते हैं और एक ही जगह पे खड़े होते हैं। जब ग्राउंड में इधर उधर मूवमेंट कर रहे होते हैं पोलर बेयर्स, वो उसी ग्राउंड की पिकिंग करते हैं। उसके अलावा वो एक जगह पे खड़े होकर अपने हेड को कभी एक साइड पे शेक करते, कभी दूसरे साइड पे शेक करते और फिर शेकिंग बार बार करने के बाद वो ऐसा करते कि अपने माउथ को वहाँ पे जो बार्स मौजूद होते हैं ना पिंजरों वगैरह की सलाह, उसके साथ अपने मुँह को इतना रब करते हैं कि उन उनका माउथ ब्लीडिंग करना स्टार्ट कर देता है। तो ये क्या हुआ, ये जू में रिस्ट्रिक्ट रहे कुछ टाइम के लिए ही एनिमल्स, तो उसकी वजह से इन, इन्होंने आपके पास एक डिफरेंट टाइप का बिहेवियर शो किया जो कि एक एबनॉर्मल बिहेवियर था। अब इसके बाद आपके पास एक बिहेवियर है, उसको कहते हैं स्टीरियोटाइपीज। स्टीरियोटाइपीज क्या है? जब कोई एनिमल रिपीटेड बिहेवियर शो करे जिसका कोई फंक्शन ना हो, लेकिन वो बिहेवियर उस एनिमल को नुकसान दे, तो उसको तब हम स्टीरियोटाइपीज कहते हैं। Functionless repeated behaviour often which is damaging, तो वो आपके पास स्टीरियोटाइपीज बिहेवियर है। ये आपके पास अननेचुरल बिहेवियर की एक एग्जांपल है और ये आपको बताता है कि एनिमल या तो प्रेजेंटली किसी बुरी चीज़ से सफ़र हुआ है या फिर पास्ट टाइम में उसके साथ कुछ बुरा ऐसा हुआ है कि जिसकी वजह से ये अनयूजुअल बिहेवियर शो करे, वो स्टीरियोटाइप बिहेवियर शो कर रहा है। अब ऐसा होता है कि घर में जो मुर्गियाँ लोग पालते हैं, अगर उनको छोटे-छोटे केजेस में बंद कर दिया जाए तो वो क्या करती हैं, वो वॉक करती हैं, फॉरवर्ड आगे जाती हैं और पीछे जाती हैं और यही बिहेवियर शो करती हैं कॉन्टिन्यूसली। वो इस तरह इसलिए करती हैं कि वो ट्राई करती हैं कि वो इस केज से, इस छोटे से पिंजरे से निकल जाए, खुद को एस्केप कर ले। लेकिन जब उनको उस, उस पिंजरे से निकाल दिया जाता है, वो फिर भी वही बिहेवियर कुछ टाइम बाद भी शो करती है। तो इस तरह के बिहेवियर शो करते हैं कि जब एनिमल नॉर्मल कंडीशन में भी आ जाए कि वो किसी स्ट्रेसफुल सिचुएशन से या तो अभी गुजर रहा है या पास्ट में उसके साथ कुछ ऐसा बुरा हुआ है कि जिसकी वजह से वो इस टाइप के एबनॉर्मल बिहेवियर शो कर रहा है। वैसे तो आपके पास स्टीरियोटाइप बिहेवियर मोस्टली एबनॉर्मल या कुछ पैथोलॉजिकल ही होगा, लेकिन कभी-कभी आपके पास नॉर्मल बिहेवियर को भी हम फिक्स्ड बिहेवियर या स्टीरियोटाइप बिहेवियर कहते हैं। अब आपके पास जो फंक्शनल स्टीरियोटाइप बिहेवियर है, इसके बेनिफिट्स क्या है, वो कैसे एनिमल की वेलफेयर में रोल प्ले करता है। काल्फ आपके पास क्या होते हैं, जो गाय के बच्चे होते हैं उनको काल्फ कहते हैं, गाय भैंस वगैरह के बच्चे। तो वो क्या करते हैं, वो जब उनको एक निपल दिया जाता है, एक उनको टीट दिया जाता है काउ का, जिसमें मिल्क भी नहीं होता, वो उसको वैसे ही सक करते हैं, वो उसको काफ़ी विगोरसली सक करते हैं, उनको कोई मिल्क मिलता नहीं, उसके बावजूद भी वो उसकी सकलिंग करते हैं। तो ये नॉन न्यूट्रिटिव स्टीरियोटाइप बिहेवियर हो गया, क्योंकि उनको वहाँ से मिल्क तो नहीं मिल रहा, न्यूट्रिशन तो नहीं मिल रही, लेकिन इसका इनको एक फ़ायदा होता है। फ़ायदा इनका ये होता है कि इसकी वजह से जो काल्व्स होते हैं इनकी डाइजेशन काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो जाती है। अब कुछ केसेस में ऐसा भी होता है कि मिल्क फीडिंग के बाद जो आपके पास काल्व्स हैं वो ड्राई टीट को दोबारा से सक करते रहते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है कि इनमें इंसुलिन और कोलेकोसिस्टोकाइनिन हार्मोन सिक्रीट हो जाता है, जो कि इनको ये जितने न्यूट्रिएंट्स अपने फूड से लेते हैं उसकी डाइजेशन में हेल्प देते हैं। ठीक है, तो अगर आप इस ब्लॉग को रीड करना चाहते हैं तो ब्लॉग की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.